जो लोग कहते हैं कि गुजरात में कुछ नहीं हुआ उन्हें ये भी देखना चाहिए कि गुजरात में एजुकेशन सेक्टर में कैसा काम हुआ स्वास्ते में तो गुजरात नीती आयो की रिपोर्ट में नंबर वन है सर्वशिक्षा अभियान के आंकडों के मताबिक गुजरात में पिछले 20 साल में 1,45,000 क्लासरूम बनाए गया 20 साल में 1,85,000 टीचर्स की न्युक्ती हुई है पिछले 7 साल में 3,00,000 से जादा चातर प्राइबेट स्कूलों को छोड़ कर सरकारी स्कूल में शिफ्ट हुए हैं गुजरात के अंदर कोविड के बाद ऑनलाइन एजुकेशन मोहा कराने में गुजरात देश के अग्रणी राज्यों में एक है ग्यानकुझ प्रोजेक्ट के तहट गुजरात में 15,000 स्मार्ट क्लास्रूम बनाए गए 2022 तेश में 24,000 अतरिक स्मार्ट क्लास्रूम बनाए जाएंगे गुजरात में प्यूपिल टीचर रेशियो यानि कितने चातरों पर एक टीचर है वो रेशियो है 28-1 का यानि 28 चातरों पर एक टीचर है गुजरात में जबकि दिल्ली में जिसका एजुकेशन मॉडल जो है वो नियूवर्क टाइम्स छाप देता है वहाँ प्यूपिल टीचर रेशियो प्राइमरी स्कूल में 33-1 का यानि 33 चातरों पर एक टीचर है